Hello friends, Indian food recipes channel में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे एकदम मसालेदार और फ्लेवर से भरपूर प्रोटीन रिच soyabean biryani. तो चलिए आज की ये मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक पतीले में 10 कप पानी डाला है। इस पानी को अच्छे से उबलने दें। फिर हम इसमें डालेंगे एक तेज़पत्ता, एक masala इलायची, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, 2 से 3 लौंग, एक छोटी हरी इलायची और 1 टीस्पून जीरा। और अब हम इसमें डाल देंगे हमारा चावल। तो यहाँ पे मैंने 1 कप बासमती चावल लिया है। बासमती चावल से biryani बहुत अच्छी बनती है। चावल पकाते वक्त ये खड़े मसाले हम डालेंगे ताकि उसमें अच्छा फ्लेवर आए। साथ ही साथ आधे नींबू का रस भी डालेंगे हम। नींबू का रस डालने से राइस बिल्कुल भी खट्टा नहीं होता, उल्टा वो एकदम ऐसे खिला खिला रहता है। चावल करीब 80 to 90% पकने के बाद हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। फिर एक बर्तन के ऊपर हम रख देंगे एक स्ट्रेनर। इस स्ट्रेनर में हम हमारा पका हुआ चावल जो है वो डाल देंगे। ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि जो गर्म पानी है वो नीचे चला जाए और हमारा जो राइस है वो ऐसे खिला खिला बने, ज़्यादा ओवर कुक ना हो। नेक्स्ट हमें soya chunks को पकाना है। तो एक पतीले में मैंने पानी को अच्छे से बॉईल कर लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे 1 टीस्पून नमक। नमक डालने के बाद यहाँ पे मैं soya chunks भी ऐड करूँगी। तो मैं 1.25 कप यानी कि एक पूरा कप और थोड़ा सा पाव कप और इतना soya chunks को मैंने इसमें डाला और इसे करीब 3 से 5 मिनट तक अच्छे से पका ले हाई फ्लेम पे। और फिर गैस की फ्लेम को ऑफ करके हम soya chunks को एक स्ट्रेनर में निकाल लेंगे ताकि इसका जो पानी है वो पूरा निकल जाए। हल्के हाथों से अगर आप चाहें तो इसमें से निचोड़ के भी पानी निकाल सकते हैं, लेकिन मैं रिकमेंड करूँगी कि ज़्यादा मत निकालिए ताकि ये एक्स्ट्रा ड्राई ना बने। अब नेक्स्ट मैं यहाँ पे एक बर्तन ले रही हूँ जिसकी हाइट ज़्यादा हो। ज़रूरी नहीं है कि वो नॉन स्टिक ही हो, आप कोई भी बर्तन यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसकी हाइट ज़्यादा होनी चाहिए क्योंकि इस सिंगल बर्तन में ही हम पूरी biryani बनाएंगे इसलिए। और फिर हम इसमें 5 से 6 टेबलस्पून तेल डालेंगे और इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। अब biryani को बनाने के लिए यहाँ पे हम लेंगे 2 प्याज लंबे काटे हुए सेपरेट। इसको हमें फ्राई कर लेना है पूरी तरह से। फिर यहाँ पे मैंने लिया है 7 से 8 बीन्स, इन्हें छोटे टुकड़ों में काटा है। एक मीडियम साइज़ के गाजर को मैंने छील के ऐसे छोटे चौकोनी टुकड़ों में काट लिया है। 2 मीडियम साइज़ के प्याज लिए मैंने, एक छोटा कप मटर, 3 बड़े टमाटर बारीक काटे हुए और 1 कप पुदीना। हमारा तेल गर्म हो गया है। अब हम इसमें ये 2 प्याज डालेंगे जो हमने सेपरेट काट लिए थे लंबे। इन्हें इस तेल में अच्छे से फ्राई कर ले जब तक कि ये पूरी तरह से जले हुए ब्राउन ना हो जाए। ये जो तला हुआ प्याज होता है ना, वो हर एक biryani की जान होती है, क्योंकि ये इसमें इतना अच्छा फ्लेवर मतलब एनहांस करता है ना कि क्या बताऊँ। तो आपने देखा ऐसे ब्राउन होना शुरू हो गया हमारा प्याज, तो बस इसे निकाल लेते, ज़्यादा जलाना भी नहीं है।
ये ऐसे फ्राइड प्याज क्या होता है ना कि थोड़ा क्रंची होता है, तो बस biryani में अच्छा टेक्सचर और फ्लेवर दोनों भी ऐड करता है। नेक्स्ट इसी बर्तन में और 5 से 6 टेबलस्पून हम तेल ऐड कर देंगे। तेल को अच्छे से गर्म होने दें। फिर डालेंगे हम इसमें 1 टीस्पून जीरा, साथ ही साथ 2 तेज पत्ता, 2 से 3 लौंग, एक छोटा टुकड़ा जायपत्री और हमारे 2 प्याज लंबे काटे हुए। प्याज को और मसालों को अच्छे से भून ले तेल में। थोड़ा सा जैसे ही सॉफ्ट होता है ना प्याज, हम इसमें डाल देंगे 1 टीस्पून अदरक लहसुन की पेस्ट। इस पेस्ट को भी अच्छे से भून ले तेल में करीब 1 से 2 मिनट तक और फिर हम इसमें सारी सब्ज़ी ऐड करेंगे। तो 1 कप मटर मैंने ऐड कर दिया, साथ ही साथ हमारा एक मीडियम साइज़ का गाजर, इसी के साथ हम डाल देंगे बीन्स। और फिर इन सारी सब्जियों को मीडियम फ्लेम पे करीब 2 से 3 मिनट तक अच्छे से हिलाते हुए भूनते रहे। फिर हम इसे ढक कर करीब 5 मिनट तक पकने देंगे। 5 मिनट बाद ढक्कन को हटा लें। आप देख सकते हैं कि सब्जियां अच्छे से फ्राई हो गई है और हल्की सी गली भी है। तो बस अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। तो 3 मीडियम साइज़ के टमाटर हम डालेंगे इसमें बारीक काट के। टमाटर से biryani में अच्छा खट्टा फ्लेवर आता है। अब फिर से इसे ढककर हम 5 मिनट तक पकाएंगे। 5 मिनट बाद ढक्कन को हटा ले तो हमारी सारी की सारी सब्जियां अच्छे से फ्राई हो गई है तेल में। अब हम इसमें डाल देंगे मसाले। 1 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1.5 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च को आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं। 1 टीस्पून जीरा पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून गरम masala पाउडर, 2 टीस्पून biryani masala और नमक स्वाद अनुसार। biryani masala आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। तो बस इन मसालों को अच्छे से करीब 2 से 3 मिनट तक हाई फ्लेम पे पका ले कंटिन्यूस चलाते हुए। और अब इसे ढककर हम करीब 10 मिनट तक लो फ्लेम पे पकाएंगे। 10 मिनट बाद हम ढक्कन को हटाएंगे तो हम देख सकते हैं कि हमारी सब्ज़ी और सारे मसाले अच्छे से पक चुके हैं। तो बस अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे ताकि हम इसमें दही ऐड कर सकें। आप देख सकते हैं कि पूरी सब्ज़ी अच्छे से ठंडी हो चुकी है। तो अब हम इसमें 3 टेबलस्पून दही ऐड करेंगे। दही को अगर आप गर्म सब्ज़ी में डालते हैं तो वो फटने के चांसेस रहते हैं, इसलिए बिना गैस की फ्लेम को ऑन करें हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले। और अब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे। नेक्स्ट हम इसमें डालेंगे 1 टीस्पून तला हुआ प्याज, 1 कटोरी पुदीना बारीक कटा हुआ। इन दोनों को अच्छे से मिला लें और फिर से इसे ढककर करीब 5 मिनट तक लो फ्लेम पे पकाएंगे। 5 मिनट बाद हम ढक्कन को हटाएंगे। आप देख सकते हैं कि तेल और ग्रेवी दोनों सेपरेट दिख रहा है। यही इंडिकेशन है कि ग्रेवी अच्छे से पक गई है। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। नमक आप स्वादानुसार ऐड करें। नमक को भी अच्छे से मिला के इसमें थोड़ा सा फ्रेश धनिया पत्ता भी ऐड करें। इसे भी मिला ले पूरी सब्ज़ी में।
फिर हम इसमें डाल देंगे पके हुए soya chunks. तो soya chunks को डाल के हल्के हाथों से इसे मिला ले इस ग्रेवी में। और साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे 1 टीस्पून तला हुआ प्याज। प्याज से अच्छी टेस्ट आती है इस सब्ज़ी में। मिला ले और फिर ढककर करीब 5 मिनट तक लो फ्लेम पे पका ले। फिर से 5 मिनट बाद ढक्कन को हटाएंगे हम। तो आप देख सकते हैं कि ग्रेवी अच्छे से तेल को रिलीज़ कर रही है, इसका मतलब ये अच्छे से अभी पक गई है। फिर से इसके ऊपर थोड़ा सा तला हुआ प्याज छिड़क दे और अब हम इसमें पका हुआ चावल जो है उसकी लेयरिंग करेंगे। तो पूरी सब्ज़ी कवर हो जाए ऐसे आपको पूरे चावल को ढकना है सब्ज़ी के ऊपर, यानी कि ये biryani की लेयरिंग करनी है। पूरा चावल कवर करने के बाद हम इसके ऊपर फिर से तला हुआ प्याज जो है वो डाल देंगे। इससे biryani में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो अच्छे से कोट कर ले तले हुए प्याज के साथ भी। साथ ही साथ यहाँ पे मैं कटा हुआ धनिया पत्ता और पुदीना पत्ता दोनों को ऐसे बारीक काट के डाल रही हूँ। इसके बाद कटी हुई मिर्ची यानी कि स्लिट की हुई मिर्ची को हम ऐसे थोड़ा सा रख के डेकोरेट करेंगे। इसके बाद हम डालेंगे यहाँ पर येलो कलर का फूड कलर। अगर आपके पास केसर है तो आप केसर का भी पानी डाल सकते हैं, लेकिन यूजुअली सबके पास नहीं होता, इसलिए मैंने फूड कलर का यूज़ किया है। फूड कलर डालना भी ऑप्शनल है, इसे बस थोड़ा सा रंगी बिरंगी बनाने के लिए मैंने डाला है। अगर आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। फिर हम इसके ऊपर 1 टीस्पून देसी घी ऐड करेंगे। देसी घी से biryani में मॉइस्चर बना रहता है। तो बस biryani को हम ढक्कन से ढक लेंगे। अभी ये जो होल है इसे हमें कवर करना है ताकि जो दम का फ्लेवर है वो मिल सके। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने आटे का गोला बना के उसके ऊपर चिपका दिया है। इससे क्या होगा, हवा बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेगी और हमें dum biryani का टेस्ट मिलेगा। अब बर्तन को हटा के यहाँ पे पहले मैं एक तवा रख दूँगी और फिर तवे के ऊपर हम biryani का बर्तन रख देंगे। इससे क्या होगा कि जब हम हाई फ्लेम पे इसे दम दे रहे होंगे ना, तो biryani नीचे से बिल्कुल भी नहीं जलेगी। तो आप देख सकते हैं मैंने गैस की फ्लेम को हाई रखा है, इसके ऊपर तवा और तवे के ऊपर हमारा biryani का बर्तन। और 10 से 15 मिनट तक हाई फ्लेम पे ऐसे ही हमें biryani को दम देना है अच्छे से। करीब 15 मिनट बाद हम ढक्कन को एकदम सावधानी से खोलेंगे। आप देख सकते हैं कि हमारी biryani जो ऊपर से हमने स्टफिंग डाला था वो अच्छे से गल गया है। इसका मतलब biryani भी अच्छे से पक गई है। तो बस इस biryani को अब हम सर्व कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि चावल बिल्कुल खिला खिला बना है, बिल्कुल भी चिपका नहीं है। इसका रीज़न यह है कि चावल को पकाते वक्त हमने नींबू का थोड़ा सा रस डाला था, राइट, तो इससे ये चावल बिल्कुल खिला खिला ही रहा है। साथ ही साथ आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा मैंने जो फूड कलर डाला था उससे biryani एकदम कलरफुल बनी है, थोड़ी वाइट, थोड़ी सी एकदम गोल्डन ब्राउन, थोड़ी सी येलो। साथ ही साथ हमारे soyabean चंक्स भी एकदम जूसी है, बिल्कुल भी ड्राई नहीं बने हैं।
तो बस हमारे मसालेदार और tasty biryani को आप रायता के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। अगर आप ना चाहें तो किसी करी के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं या फिर सिर्फ ऐसे भी एंजॉय कर सकते हैं, वो बहुत ही स्वादिष्ट है। biryani में खुद में इतना टेस्ट होता है कि उसके साथ अगर कुछ ना भी हो तो भी बहुत मज़ा आता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की ये मसालेदार और tasty biryani की रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ। Till then, enjoy your soya biryani.